कुछेशन क्या करते हैं, the value of under root 0.441 divided by under root 0.625 is equal to a 4 option दिये हुए, फूच है कि कौन सा option सही होगा, तो जो expression दिया हुए है, जिसका हम में value find out करनी है, वो है under root 0.441 divided by under root 0.625, हम देख पा रहे हैं कि यहां भी 3 digit पे decimal है और यहां भी 3 digit पे decimal है, it means हम उस decimal को अगर हटा दें, तो हमारे पास जो value आएगी 441 आएगी, उपर और नीचे में क्या आएगी, 625 आएगी, हमें पता है क 441 किसका square root होता है, 21 का square root होता है, उसी तरह से जो आपका 625 है, वो किसका square root होता है, 25 का square root होता है, तो जो fraction change हो रहा है, यह value जो change हो रही है, वो किसमें change हो जा रही है, 21 by 25, और वो equal होता है कितने के 0.84K, it means option 2, 0.84 सही है, कर दो